के बाद मेन हाउस कंस्ट्रक्शन होने के बाद आप घर के बाहर भी छोटा छोटा घर बनाना ज़रूरत होता है। वो काउशेड के लिए या नहीं तो वर्कर रहने के लिए या कार को रखने के लिए, स्टोर बनाने के लिए, ऐसा अलग अलग पर्पसेस में घर के बाहर और आउट हाउस ये बनाना ज़रूरत पड़ता है। मगर ये बनाने के टाइम में भी वास्तु का केयर लेना ज़रूरी है। मगर ये आउट हाउस के कारण भी कभी कभी मेन हाउस डिस्टर्ब हो जाती है। इसलिए ये कहाँ बना दिए तो अच्छा रिजल्ट मिलते हैं, वो भी वास्तु सीखने वालों को ज़रूरत है। अभी आप देखिए, ये आपका हो गया कंपाउंड वॉल, ये उत्तर कंपाउंड है, पूरब तरफ है, दक्षिण में कंपाउंड है, ये मतलब ये चारों तरफ कंपाउंड वॉल है। मतलब दीप को हवा से सेफ्टी करने के लिए, हवा से रोकने के लिए, दीप को चिमनी कैसा है, ग्लास कैसा है, ऐसा ये घर को आजू बाजू इफेक्ट नहीं होने के लिए ये बाउंड्री वॉल बनाना ज़रूरी है। वो बाउंड्री वॉल में भी आपका दक्षिण और पश्चिम तरफ बाउंड्री वॉल ऊंचा होना है, उत्तर और पूरब तरफ बाउंड्री वॉल डाउन होना है। ऐसा ये मेन हाउस है। ये मेन हाउस को आप पूरब तरफ कुछ आउट हाउस बनाना है, अलग किचन है या नहीं तो काउ शेड जो भी है ये बनाना है तो ये घर लाइन से आप ऐसा मेजरमेंट लेके इसी जगह में आप आउट हाउस बना सकते हैं। मगर ये बनाने के टाइम में भी एक रूल है, पश्चिम में कितना खाली होगा बिल्डिंग से, उससे इधर ज़्यादा छोड़ के मतलब बिल्डिंग टू शेड ज़्यादा होगा, उससे शेड टू कंपाउंड वाला और ज़्यादा होना चाहिए। सपोज आप इधर आपका पाँच फुट हो, इधर छः फुट होना चाहिए, इधर सात फीट होना चाहिए। ऐसा ओपन स्पेस बढ़ते जाना है। मगर ये इसका भी एक परसेंटेज है। इसमें आप देखिए तो ये तीन भाग करें तो ये मतलब ये बिल्डिंग है, ये बिल्डिंग में आपका तीन भाग करें तो एक भाग तक आपको ये आउट हाउस या कार शेड जो भी इधर अग्नि में बनाने के लिए अलाउड है। ये यही वाला आपको पूरब तरफ बनाना डेंजर है और ईशान तरफ बनाना भी बहुत डेंजर है। कभी भी ऐसा कार शेड कुछ भी आप नॉर्थ ईस्ट में बना दिए हैं, उसके कारण घर के अंदर आने वाला एनर्जी रुक जाती है, घर में इतना वास्तु रिजल्ट नहीं मिलते हैं। सिर्फ ये पूरब दिशा के लिए इधर अग्नि में अलाउड है। ऐसा दक्षिण में भी आप कुछ किचन डालना है, अलग किचन अलग स्टोर डालना है तो आप बिल्डिंग से पीछे ये चाहिए तो कंपाउंड वॉल को टच करके भी आप वो ये आउट हाउस बना सकते हैं। मगर इधर अग्नि में ये रूम बनाने के टाइम में साउथ वेस्ट में भी एक रूम बनाना ज़रूरी है, इधर या इधर, ये दोनों जगह में इधर वज़न दे दिए तो यहाँ भी कुछ वज़न देना है। ये इसी लाइन में आप स्टोर या किचन कुछ भी इधर कर सकते हैं, मगर ये बिल्डिंग से बिना टच करके बनाना पड़ता है। ऐसा आप एक पश्चिम दिशा में भी, पश्चिम दिशा में ये स्टोर और जो भी है वर्कर क्वार्टर कुछ भी आप इधर वॉल को टच करके, नहीं तो गैप छोड़ के ऐसा ये भी बना सकते हैं वायु दिशा में। फिर ये वायु दिशा में बनाने के टाइम में नैऋत्य कोण में साउथ वेस्ट में कंपलसरी एक शेड और कुछ स्ट्रक्चर होना, वज़न होना ज़रूरी है। ऐसा ये दिशाओं में आपका आउट हाउस कार शेड बना सकते हैं। ऐसा उत्तर में भी आप कुछ बनाना है तो उत्तर में भी ऐसा ये भी आउट हाउस बनाने के लिए अलाउड है। इसमें भी आप तीन भाग करें तो एक भाग तक इसको बना सकते हैं। यहाँ भी एक रूल है, ये आपका सपोज पाँच फीट हो गए, ये छः फीट होना है, ये सात फीट होना है, मगर ओपन स्पेस ज़्यादा छोड़ते छोड़ते इसको बनाना पड़ेगा। सपोज मेन हाउस से ये कंपलसरी ये दोनों दिशा में डाउन होना चाहिए आउट हाउस। ये दक्षिण पश्चिम में आपको घर से भी बड़ा हाइट में, ज़्यादा हाइट में बनाना अच्छा है, मगर फ्लोर लेवल यहाँ पे फ्लोर लेवल भी इस मेन घर से ऊंचा ही होना चाहिए। ऐसा ये हाउस टू हाउसेस बना है। कभी भी आपका ईशान में कोई आउट हाउस इधर होगा, ये लड़कियों के ऊपर बहुत प्रभाव करते हैं, मगर लड़कियों का हेल्थ प्रॉब्लम हो जाती है। वही ऐसा आपको पूरब तरफ आप एक आउट हाउस बनाया है, मगर उससे आपका लड़का लोगों का घर का बच्चों का ऊपर बैड इफेक्ट देने वाला ये है। इसी दोनों दिशा में कभी भी आपका कुछ out house, car shed, cow shed कुछ भी हो, कुछ भी डाल दिया तो ये घर के लिए बहुत दरिद्र है, मतलब आपका घर का मेन एनर्जी पूरा ये खा जाती है। इसलिए ये दोनों दिशा में एकदम खुला होना है। यहाँ से हर समय हमको एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी पास होता रहता है, इसलिए ये खुला रहना है। यहाँ पे आपका ऑलरेडी घर में कहीं ऐसा कुछ शेड गिड है तो इमीडिएटली तोड़ना है, तोड़ के पूरा साफ करना ज़रूरी है। ऐसा ये आउट हाउसेस घर के बाहर कैसे बनाना है आप सीखना भी ज़रूरी है।